प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। हम Great Caliphs Of Islam की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। आपके सामने ये तस्वीर है, इसको गौर से देखें। आपने इसमें namingwords का बताना है, आपने actionwords बताने हैं और describingwords बताने हैं, ठीक है। तो a noun is a naming word. चीज़ों के नाम को नाउन कहते हैं। जैसे ये एक कैट है, ये एक हाउस है और एक कार है। These are names of the thing, इनको नाउन्स कहते हैं। Nouns can also be things that you can't see such as emotions. जैसे हम जज्बात को नहीं देख सकते उनको भी नाउन्स ही कहते हैं। जैसे लव है, गुस्सा है, झगड़ा है। सो लव, एंगर और fight, they are all emotions, इनको भी नाउन कहते हैं। Nouns are naming words, they name people, लोगों को के नाम होते हैं, प्लेसेस जगहों के नाम होते हैं, एंड ऑब्जेक्ट्स और चीज़ों के नाम होते हैं। They all can also name ideas, ideas ख्यालात, इमोशन जज्बात, क्वालिटीज़ खसूसियात एंड एक्टिविटीज़। अब आप देखें ये आपके सामने तस्वीर है, तो इसमें किन किन चीज़ों के नाम देंगे। जैसे ये एक मैन है, ये चिल्ड्रन है, ये एक वुमेन खातून बैठी है, ये एक बटरफ्लाई है, ये एप्पल्स लगे हुए हैं, ये फ्लावर्स हैं बुश में, ये ट्री है और ये रोड है। और आप, आप इसमें से और भी देखें आपको क्या-क्या नज़र आता है। और ये बेंच है जिसके ऊपर खातून और आदमी बैठे हुए हैं। तो ये हमने नेमिंग, नेम किया, नाउन्स के नाम लिए। फिर है actionwords. आप देख रहे हैं कि इसमें एक्शन हो रहा है। actionwords क्या होते हैं? वर्ड्स दैट डिस्क्राइब एक्शंस, इनको वर्ब्स भी कहते हैं। दैट डिस्क्राइब एक्शन, जिससे पता चलता है कि कोई काम हो। जैसे द बॉय इज डांसिंग, तो डांस करना जो है वो एक्शन वर्ड है। इसी तरह फ्लाइंग, परिंदे उड़ रहे हैं तो फ्लाइंग जो है वो एक्शन वर्ड है, जो हमें एक्शन का बताते हैं। अल्लाह, प्यारे बच्चों, हम मुसलमान हैं तो हमें अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत हासिल करनी चाहिए। तो खाली हमें जो अपने एक्शंस हैं, जो अपने अमाल हैं, उनकी भी करनी चाहिए care और सच्ची बात कहना, अमानत अदा करना और बेहतरीन पड़ोसी बनना। अगर हम ज़बान से तो मुसलमान हैं लेकिन हमारा अमल इसकी गवाही नहीं देता तो फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो प्यारे बच्चों, सच बोलें, अमानत अदा करें और बेहतरीन पड़ोसी बने ताकि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत हासिल हो। अब आप ये देखें कि इसमें क्या क्या एक्शन हो रहा है इस तस्वीर में। तो हम देखते हैं कि boy is walking, two boys are doing exercise और यहाँ पे आदमी और औरत बेंच पे बैठे हुए हैं, दे आर सिटिंग और बटरफ्लाई इज फ्लाइंग। तो actionwords में आ गया वॉकिंग, डूइंग एक्सरसाइज, सिटिंग और फ्लाइंग। तो ये हमने actionwords सीखे। अब आगे चलते हैं, एडजेक्टिव्स आर describingwords. जो नाउन्स की खसूसियात को बताते हैं उन्हें एडजेक्टिव्स कहते हैं या describingwords कहते हैं। They describe a noun, a person, place और thing. Adjectives give information about size, shape, age, colour, origin और मटीरियल। एडजेक्टिव्स हमें क्या बताते हैं कि किसी चीज़ का साइज़ कैसा है, उसकी शेप कैसी है, उसकी उम्र क्या है, उसका रंग क्या है या वो किस मटेरियल से बना हुआ है। तो अगर हम अपनी तस्वीर पे वापस चलें, लेकिन उससे पहले आप देखें कि अल्लाह ताला ने सारी दुनिया जो है वो तख्लीक की, लेकिन ख़ुद वो पर्दे के पीछे छुप गया, उसने अपनी सिफ़ात बताई हैं। तो प्यारे बच्चों, अगर हम अल्लाह को जानना चाहते हैं तो अल्लाह के नामों को जानें। अल्लाह जो है वो हमें रोज़ी देता है, अल्लाह ही सारी दुनिया का जानने वाला है, कुशादा करने वाला है। 99 सिफ़ाती नाम है अल्लाह के। अगर हम कुरान मजीद पढ़ें तो हमें पता चलता है अल्लाह बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है, इंसाफ करने वाला है, मेहरबान है। वो हमें रिज़्क़ देता है। तो हम ना किसी के ऊपर जब बीमार हों तो किसी के ऊपर ये ना कहें कि उसने हमें बीमार कर दिया, हमारी रोज़ी बंद कर दी है। और हमें अल्लाह गुनाह भी करते हैं, अल्लाह माफ़ करने वाला है। तो प्यारे बच्चों, कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ें। कुरान मजीद अल्लाह ताला का तारुफ़ है। फिर है describingwords कैसे हैं, जैसे ये एक केक है, केक जो है namingword है, तो इसको डिस्क्राइब कर रहे हैं यमी यानी बहुत मज़े का है और ये चॉकलेट का बना हुआ है। तो these are describingwords, yummy and chocolate. They described about cake. Cake को डिस्क्राइब करते हैं यमी एंड चॉकलेट। हम अपनी इस तस्वीर की तरफ जाते हैं तो आप देखें इसमें describingwords क्या होंगे। जैसे Boy is wearing blue suit, तो ब्लू जो है वो डिस्क्राइब कर रहा है उसके ट्रैक सूट के रंग को, ठीक है। फिर अगला है जो मैन है उसने रेड सूट, मैरून सूट पहना हुआ है, तो मैरून जो कलर को डिस्क्राइब कर रहा है वो describingwords है। फिर उसके बाद आप ये देखें कि ये एप्पल है, राइप एप्पल, पका हुआ एप्पल है। फिर आप देखें कि ये number two boys they are doing exercise, दो लड़के एक्सरसाइज कर रहे हैं। फिर ये कितने ब्राइट रेड जो हैं वो फ्लावर्स हैं, फ्रेश हैं। फिर उसके बाद आप देखें कि ये ब्यूटीफुल बटरफ्लाई है, खूबसूरत तितली है, तो तितली का ब्यूटीफुल जो है वो describingwords है। फिर आप ये देखें कि ये कर्व्ड रोड है जिसके ऊपर बच्चा और आदमी वॉक कर रहे हैं। फिर उसके बाद आप देखें कि ये एक बिग ट्री है, ठीक है, बिग जो है वो describingwords है। फिर आप देखें कि ये एक बेंच है, वुडन बेंच है, कंफर्टेबल बेंच है जिसमें आदमी और औरत बैठे हैं, और ये एक यंग वुमेन है। तो ये सारे describingwords हैं। तो अगर हम देखें बॉयज़ वेयरिंग ब्लू सूट, तो ब्लू जो है वो describingword है सूट का। इसी तरह रेड कलर जो है वो डिस्क्राइब कर रहा है सूट को। इसी तरह बिग ट्री, बिग जो है वो describingword, और राइप एप्पल, आप इसको राउंड एप्पल भी कह सकते हैं, राउंड और राइप एप्पल जो है वो describingword है। और इसी तरह ब्यूटीफुल बर्ड फ्लाई, बटरफ्लाई, ब्यूटीफुल जो है वो बटरफ्लाई का describingword है। फिर ब्राइट रेड फ्लावर्स, तो ब्राइट रेड जो है वो describingwords हैं फॉर फ्लावर्स। और यह है कंफर्टेबल बेंच कि वो आराम से बैठे हैं, तो ये बेंच की खसूसियत है, ये describingword है। और टू बॉयज़ नंबर को डिस्क्राइब कर रहा है, कितने लड़के हैं, दो, तो ये भी एक describingword। और यंग वुमेन उसकी एज बता रहा है, वुमेन इज अ नाउन और young is a describingword। और ये रोड है और कर्व्ड रोड जो है रोड को डिस्क्राइब कर रहा है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।